Jharkhand News में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में हर साल 2000 रोजगार। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में हर वर्ष 2000 युवक एवं युवतियों को रोजगार से जोड़ने के लिए Jharkhand state livelihood promotion society और प्रज्ञा फाउंडेशन के बीच बुधवार को एमओयू किया गया। बता दें, जेएसएलपीएस की ओर से सीईओ नैसी सहाय और प्रज्ञा फाउंडेशन की ओर से तरुण शुक्ला ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए। प्रोजेक्ट भवन सभागार में आयोजित कार्यक्रम में ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन भी मौजूद थे। इस करार के तहत प्रज्ञा फाउंडेशन ग्रामीण क्षेत्रों में हर साल 2000 लोगों को कौशल प्रशिक्षण देकर उन्हें रोजगार से जोड़ने की पहल करेगा। प्रशिक्षण के दौरान 1000 की प्रोत्साहन राशि भी युवाओं को दी जाएगी। 31 अक्टूबर को झारखंड विधानसभा का बदला बदला होगा नज़ारा। 31 अक्टूबर को झारखंड विधानसभा का नज़ारा कुछ बदला बदला सा होगा। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सीट पर शैडो सीएम नजर आएंगे। वहीं विधानसभा अध्यक्ष के आसन पर भी शैडो स्पीकर होंगे। बता दें, विधानसभा की कार्यवाही के दौरान एक दूसरे से राजनीतिक मुद्दों व मसलों पर उलझने वाले सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायक महज दर्शक की भूमिका में होंगे। दरअसल झारखंड विधानसभा सचिवालय ने प्रयोग के तौर पर विश्वविद्यालयों और उससे संबद्ध महाविद्यालयों के छात्रों को नेताओं की जगह अवसर देने का फैसला किया है। रिम्स छत के फट रहे प्लास्टर देख सीएम हेमंत नाराज। मुख्यमंत्री ने रिम्स की व्यवस्था देख प्रबंधन पर कई सवाल उठाए हैं। उन्होंने निदेशक से कहा कि लोग घर की साफ सफाई पर ध्यान देते हैं, लेकिन यहाँ जो दृश्य दिख रहा है वह काफ़ी चिंताजनक है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से गंदगी और झाड़ दिख रहे हैं उससे मच्छरों का प्रकोप बढ़ सकता है, साथ ही भवन की नींव भी कमज़ोर हो सकती है। यही कारण है कि बिल्डिंग जर्जर हो जाती है। दरअसल मुख्यमंत्री अचानक कोबास लैब से निकलकर दूसरे तल्ले के कॉरिडोर से होते हुए आगे बढ़ रहे थे कि अचानक उन्हें छत की जर्जर हालत दिखी। हालत ऐसी थी कि प्लास्टर तक झड़ गए थे और सरिया दिख रहा था। इसके अलावा रिम्स के उसी पाथवे के दाहिनी ओर गंदगी व झाड़ दिख नाराज हो उठे। अब तीन घंटे में कोविड रिपोर्ट। रिम्स में नई सुविधा शुरू की गई है। बता दें, कोरोना के समुचित इलाज की व्यवस्था की गई है। वहीं कोरोना की रिपोर्ट के लिए अब तीन दिन इंतजार नहीं करना होगा। रिपोर्ट अब तीन घंटे में मिल सकेगी। बता दें, उसी तरह नई सीटी स्कैन मशीन से फेफड़े की स्कैनिंग दो सेकेंड में मिल सकेगी। रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने बताया कि रिम्स में सिर्फ उपचार ही नहीं बल्कि यहाँ अनुसंधान पर भी जोर दिया जा रहा है। छात्रों की पढ़ाई के लिए भी इस तरह की आधुनिक मशीन उन्हें काफ़ी लाभ देगी।
झारखंड के दो मंत्री व कांग्रेसी नेताओं को यूपी में घुसने से रोक। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जा रहे झारखंड के कांग्रेसी नेताओं को उत्तर प्रदेश की पुलिस ने झारखंड उत्तर प्रदेश की सीमा पर विंढमगंज में रोक दिया है। बता दें, कांग्रेसी नेताओं का जत्था रात करीब दो बजे विंढमगंज पहुँचा था, लेकिन उत्तर प्रदेश सीमा पर तैनात पुलिस ने उन्हें बॉर्डर पर ही रोक दिया। इस दौरान इन कांग्रेसी नेताओं की पुलिस के साथ तीखी बहस भी हुई। उत्तर प्रदेश पुलिस ने झारखंड से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करने वाली सभी सीमाओं को सील कर रखा है। बता दें, उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जिले में अपने आला नेताओं के साथ देने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के नेतृत्व में जा रहे राज्य के दो मंत्री व तीन विधायकों सहित दर्जन भर से उत्तर प्रदेश स्तरीय कांग्रेसी नेताओं को यूपी पुलिस ने विंढमगंज सीमा पर ही रोक दिया। दुर्गा पूजा में मौसम। गुरुवार को राजधानी रांची में सुबह से तेज धूप खिली है, हल्की हवा चल रही है। बता दें, इसके साथ ही आर्द्रता का स्तर पंचानवे प्रतिशत तक है। शहर में सुबह छः बजे का तापमान 22 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार आज रांची में मौसम मुख्य रूप से साफ रहेगा। दिन में हल्के बादल देखने को मिल सकते हैं। मौसम विभाग के अनुसार इस दुर्गा पूजा को मौसम मुख्य रूप से साफ रहने की संभावना है। इस दौरान राज्य में किसी प्रकार की सिनोटिक फीचर का असर होता हुआ नहीं दिख रहा है। स्थानीय व नियोजन नीति परिभाषित होने तक न हो नियुक्ति। जब तक स्थानीय नीति एवं नियोजन नीति परिभाषित नहीं होती है, तब तक किसी अनुबंध पर नियुक्ति रोक की जाए। बुधवार को प्रेस क्लब रांची में डॉक्टर कर्मा उरांव की अध्यक्षता में आदिवासी एवं मूलवासी सामाजिक संगठनों के स्थानीय एवं नियोजन नीति विषय को लेकर कोर कमेटी की बैठक हुई। बैठक का संचालन अंतु तिर्की ने किया। बता दें, कमेटी ने 15 नवंबर तक स्थानीय व नियोजन नीति को राज्य सरकार द्वारा परिभाषित करने पर कमेटी ने निर्णय लिया है। शुक्रवार को शपथ लेंगे हाई कोर्ट के चार नए जज। झारखंड हाई कोर्ट के चार नए जज शुक्रवार को शपथ लेंगे। बता दें, हाई कोर्ट परिसर में chief justice doctor Ravi Ranjan सभी जजों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएँगे। राज्य न्यायिक सेवा के चार अधिकारियों को अपर न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई जाएगी। इसमें पूर्व रजिस्ट्रार जनरल अंबुजनाथ, वर्तमान रजिस्ट्रार जनरल गौतम कुमार चौधरी, रांची के प्रधान न्यायायुक्त नवीनतम कुमार और राज्य के विधि सचिव संजय प्रसाद शामिल हैं। सिपाहियों को एमएसीपी का लाभ नहीं देने पर डीजीपी तलब। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य सरकार के सिपाहियों को एमएसीपी देने का आदेश जारी करने का निर्देश डीजीपी को दिया है। आदेश जारी नहीं करने पर कोर्ट ने डीजीपी को अगली तिथि को अदालत में हाजिर होने का निर्देश दिया। बता दें, अदालत में उपस्थित होकर डीजीपी को यह बताना होगा कि उन्होंने एमएसीपी देने का आदेश जारी क्यों नहीं किया। पुलिस मेंस एसोसिएशन की याचिका पर सुनवाई करते हुए अदालत ने यह निर्देश दिया है।
कोडरमा से भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद। कोडरमा के डंगरा पहाड़ की तलहटी से भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद किया गया है। बता दें, सारे विस्फोटक पहाड़ के तलहटी में छुपा कर रखे गए थे। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए विस्फोटक बरामद किया है। विस्फोटक बरामद होने के बाद पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है। फिलहाल किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। मां शैलपुत्री को जैप जवानों ने फायरिंग कर दी सलामी। मां दुर्गा की उपासना का महापर्व आज गुरुवार से शुरू हो गया है। बता दें, रांची के मंदिरों, घरों और पूजा पंडालों में नवरात्र के पहले दिन मां दुर्गा के शैलपुत्री स्वरूप की पूजा की जा रही है। बता दें, डोरंडा स्थित जैप वन में शारदीय नवरात्र के पहले दिन जवानों ने बंदूकों से फायरिंग कर मां को सलामी दी। इसके बाद पूजा शुरू हुई। बता दें, हर साल पहले हथियारों से फायरिंग की जाती है, इसके बाद पूजा की शुरुआत होती है। जैप वन के जवान नवरात्रि में अपने हथियारों की विशेष पूजा करते हैं। धनबाद में चार चरणों में होगा पंचायत चुनाव। धनबाद जिले में चार चरणों में चुनाव होगा। बता दें, जिला प्रशासन ने इसकी तैयारी कर ली है। चार चरणों में चुनाव करने का प्रस्ताव आयोग को भेज दिया है। अब चुनाव की तिथि आयोग को तय करनी है। पहले चरण में जिले के उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में चुनाव का प्रस्ताव है। वहीं अंतिम चरण में गोविंदपुर और निरसा का चुनाव होगा। बता दें, जानकारी के अनुसार पहला चरण टुंडी, पूर्वी टुंडी और तोपचांची, वहीं दूसरा चरण बाघमारा धनबाद, तीसरा चरण बलियापुर, कलियासोत, ग्यारह कुंड, वहीं चौथी चरण में निरसा और गोविंदपुर है। धनबाद जज मौत मामला में हर्ष सिंह से पूछताछ। जज उत्तम आनंद मौत मामले की जांच कर रही सीबीआई हर्ष सिंह से पूछताछ करना चाहती है। बता दें, जांच एजेंसी ने इसको लेकर हर्ष के घर पर नोटिस भी चस्पा किया है। साथ ही उन्हें फोन पर भी इसकी सूचना दी गई है। इसके अलावा रंजय सिंह हत्या मामले के आरोपी मामा से भी पूछताछ की जाएगी। ऐसे में सवाल उठता है कि हर्ष सिंह कौन है और सीबीआई जज उत्तम आनंद मौत मामले में उनसे क्यों पूछताछ करना चाहती है। सीएम हेमंत के ऑक्सीजन प्लांट उद्घाटन पर बीजेपी ने सरकार पर साधा निशाना। भाजपा विधायक व सांसद ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा ऑक्सीजन प्लांट के उद्घाटन कार्यक्रम का बहिष्कार किया है। पार्टी ने कहा कि पीएम केयर फंड से ऑक्सीजन प्लांट बनाए गए हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सात अक्टूबर को उद्घाटन करने वाले थे, लेकिन मुख्यमंत्री ने जल्दबाजी में एक दिन पहले उद्घाटन कर दिया। बता दें, भाजपा के महामंत्री आदित्य साहू ने पार्टी कार्यालय में पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री सस्ती लोकप्रियता से बचे, जनता ने काम करने के लिए चुना है। राज्य के सत्ता पक्ष के नीति और नियत को फिर से उजागर करते हैं।
बीजेपी नेता जीत राम मुंडा हत्याकांड का मुख्य आरोपी मनोज कुमार अरेस्ट। भाजपा एससी मोर्चा के ग्रामीण जिला अध्यक्ष जीत राम मुंडा हत्याकांड के मुख्य आरोपी व एक लाख का इनामी मनोज मुंडा को रांची पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, पुलिस उससे पूछताछ कर रही है। आपको बता दें कि रांची पुलिस ने पिछले दिनों इस पर एक लाख रुपए का इनाम घोषित किया था। पुलिस ने बताया था कि आरोपी मनोज मुंडा की सूचना देने वाले का नाम गुप्त रखा जाएगा। आपको बता दें कि जीतराम मुंडा की 22 सितंबर को ओरमांझी के एक लाइन होटल में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। चालीसवीं senior national archery championship Jharkhand archery association की मेजबानी में जेआरडी में चल रहे चालीसवीं सीनियर नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप में पेट्रोलियम स्पोर्ट प्रमोशन बोर्ड की वी ज्योति सुरेखा व दिल्ली के अभिषेक वर्मा ने रिकॉर्ड प्रदर्शन करते हुए व्यक्तिगत कंपाउंड स्पर्धा का खिताब जीता। बता दें, दोनों खिलाड़ियों ने राष्ट्रीय रिकॉर्ड स्थापित करते हुए स्वर्ण जीता है। अभिषेक वर्मा ने पुरुष वर्ग के व्यक्तिगत स्पर्धा में कुल डेढ़ सौ अंक में से डेढ़ सौ अंक अर्जित किए। वहीं ज्योति भी महिला व्यक्तिगत स्पर्धा में डेढ़ सौ में से कुल डेढ़ सौ अंक अर्जित किए हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.